हमारी फसलों के अंदर औसतन 25 से 70 परसेंट नुकसान कीटों की वजह से होता है। एक मिर्च लगाने वाला किसान है वो ऑन एवरेज अपनी फसल के अंदर सात से आठ बार स्प्रे करता है। वहीं पर बैंगन लगाने वाला किसान है वो पंद्रह से सोलह बार अपनी फसल में स्प्रे करता है। इसके अलावा अगर आपने कपास नरमा की फसल लगा रखी है तो लगभग सात से आठ बार आपको ऑन एवरेज उसमें भी स्प्रे करनी पड़ेगी। और इतनी स्प्रे करने के बावजूद भी इनका जो उत्पादन है वो मन मुताबिक नहीं मिल पाता है और लगातार हमारी खेती के अंदर जो खर्च है वो बढ़ते चले जा रहे हैं। और जो इंसेक्ट हैं, जो चाहे रसचूसक कीट हो, चबाने वाले कीट हो या फिर कोई भी माइट्स वगैरह हो, इनका जो दायरा है ना वो लगातार बढ़ता जा रहा है। इनके अंदर जो रेजिस्टेंस पावर है वो पुराने जो टेक्निकल हम लगातार स्प्रे करते आ रहे हैं, पुराने जो कीटनाशक अपनी फसलों के अंदर हम स्प्रे करते आ रहे हैं, उनके खिलाफ लगातार डेवलप होती जा रही है। देखिए किसान असमंजस में कहाँ पे फंसता है। अगर हमारी अभी मिर्ची की जो प्लॉट है इसके अंदर रसचूसक कीट लगे हुए हैं, जैसे कि थ्रिप्स लगी हुई है, आज हमने इसके ऊपर थ्रिप्स वाली स्प्रे कर दी, कल को अपन देखेंगे इसके अंदर जो चबाने वाले कीट होते हैं ना, जैसे कि इल्लियाँ है, वो इल्लियाँ इनके अंदर लग जाती है। फिर हमें कल दोबारा से इसके अंदर इल्ली की स्प्रे करनी पड़ती है। तीसरे दिन या फिर अपन पाँच सात दिन के बाद देखेंगे इसके अंदर आपको माइट्स मकड़ी दिखाई देगी, फिर हम मकड़ी के लिए अलग से स्प्रे लेकर आएंगे, उस स्प्रे को करेंगे। लगातार किसान है ना वो स्प्रे पे स्प्रे करता रहता है। दूसरी तरफ कई बार तो किसान क्या करता है, रस चूसक कीट हो, चाहे चबाने वाले कीट हो, चाहे मकड़ी हो, इन सब के लिए ना एक ही कॉम्बिनेशन बना लेता है और सभी कीटनाशकों को एक जगह घोल के अपनी फसल के ऊपर वो स्प्रे कर देता है। तो भैया अपन फिर क्या देखते हैं कि हमारी फसल के अंदर झटका लग जाता है, फसल कहीं ना कहीं हमारी ग्रोथ को रोक लेती और कई बार तो भैया पूरी की पूरी फसल है ना वो ख़राब हो जाती है। जहाँ पे हम सोच रहे थे कि इसका उत्पादन आगे चलकर बढ़िया निकलेगा, इन बीमारियों के ऊपर अच्छे से कंट्रोल मिल जाएगा, इसके विपरीत हमें इनके दुष्परिणाम देखने को मिलते हैं। तीसरा, जो भी Insecticide हम इन कीटों को रोकने के लिए अपनी फसल के अंदर स्प्रे करते हैं, जो पुराने वाले Insecticide आज तक हम स्प्रे करते आ रहे हैं, तो भैया उनके खिलाफ जो भी ये इंसेक्ट है ना, चाहे वो रस चूसने वाले इंसेक्ट हो, चबाने वाले इंसेक्ट हो, या इसके अलावा और जैसे मकड़ी है ना, इनके अंदर रेजिस्टेंस पावर डेवलप हो चुकी है उन पुराने टेक्निकल के अगेंस्ट। तो ये जो कीटनाशक अपन पहले से स्प्रे करते आ रहे हैं, जो पुराने टेक्निकल है ना, उनके रिजल्ट अब हमें या तो बिल्कुल कम मिलते हैं, कई बार तो बिल्कुल ना के बराबर मिलते हैं काफ़ी स्प्रे करने के बावजूद भी। साथ ही बदलते हुए क्लाइमेट की वजह से इन कीटों को सही समय के ऊपर नियंत्रण करना बहुत मुश्किल हो रखा है। लेकिन किसान भाई आप चिंता मत कीजिए, आज आप लोगों को इन सभी समस्याओं को वन स्टॉप सॉल्यूशन मिलेगा। साथ ही आपको बार बार अलग अलग तरह की स्प्रे करने की आवश्यकता भी नहीं पड़ेगी। आपको सिर्फ और सिर्फ सिर्फ एक स्प्रे के अंदर इन तीनों समस्याओं का, चाहे आपके खेत के अंदर रस चूसक कीट हो, चाहे चबाने वाले कीट हो, मकड़ी हो, इन तीनों का एक साथ संपूर्ण समाधान मिल जाएगा, क्योंकि BASF कंपनी ने इन सभी समस्याओं को वन स्टॉप सॉल्यूशन निकाल दिया है अपने नए कीटनाशक BASF Pirate के रूप में। इस प्लॉट के अंदर हमने एक डेमो लगाया था, इसका ट्रायल लगाया था, आप देख पा रहे होंगे कितनी गजब, कितनी शानदार फसल चल रही है। इसके अंदर चार तुड़ाइयाँ हो चुकी है और अभी आप देख पा रहे होंगे पौधा है ना वो फ्रूट से एकदम लदालद भरा हुआ है। पहले जानते हैं आखिर BASF Pirate है क्या, किस तरह से काम करता है, किन किन इंसेक्ट के ऊपर ये कंट्रोल करता है, इसकी पर एकड़ की कितनी क्या डोज है और ये दूसरे Insecticide से अपने आप को अलग किस तरह से करता है, क्योंकि ये नए ज़माने की नई टेक्नोलॉजी है। साथियों, BASF Pirate एक नया Kitnashak है जो एक अलग क्लास का मॉलिक्यूल है, यानी इसमें काम करने की प्रणाली बाजार में उपलब्ध दूसरे कीटनाशकों से बिल्कुल अलग है। साथ ही ये तीन तरह के कीटों जैसे कि रस चूसने वाले कीट, चबाने वाले कीट, इल्लियाँ और मकड़ी को एक साथ एक स्प्रे के अंदर कंट्रोल करता है। किसान भाइयों, जिस तरह समुद्र में जहाज को स्थिर रखने के लिए जहाज का एंकर काम करता है, उसी तरह हमारी फसलों को कीटों से बचा के उन्हें स्थिर रखने का काम पायरेट करता है। BASF Pirate रेजिस्टेंस मैनेजमेंट का भी अच्छे से काम करेगा। साथ ही इसकी एक और खासियत है, ये जो Kitnashak है वो ट्रांसलिमिनर है। इसके अंदर क्या होता है, जैसे ही अपन इसके अंदर स्प्रे करेंगे, जैसे मिर्ची का प्लॉट है, चाहे आपका बैंगन का प्लॉट हो, कपास हो, जैसे ही आप स्प्रे करोगे, स्प्रे इनकी पत्तियों के ऊपर पड़ते ही वो बहुत तेजी से पत्ती की जो निचली सतह है ना वहां तक पहुंच जाएगा। अगर इंसेक्ट इसकी निचली पत्तियों के ऊपर भी होगा ना तो भी वो अच्छे से इसको कंट्रोल करेगा। साथ ही अगर ये पत्तियां एकदम स्वस्थ होंगी, हरी भरी होंगी, तो पौधा है ना उतना ही दिन के अंदर प्रकाश संश्लेषण करेगा, पौधा अच्छे से भोजन बनाएगा। पौधा जितने अच्छे से भोजन बनाएगा भैया अच्छे से वो ग्रोथ करेगा, इसके अंदर जो उत्पादन है वो भी शानदार निकलेगा। चलिए अब बात करते हैं BASF Pirate किन किन कीटों के ऊपर अच्छे से नियंत्रण करता है। तो भैया BASF Pirate thrips, mites, Spodoptera पर बेहतरीन नियंत्रण देता है और कंपनी ने अभी इसका रजिस्ट्रेशन मिर्च, कपास, बैंगन फसल में लिया है। अब बात करते हैं इसकी डोज की। तो भैया इसको एक एकड़ ज़मीन में 170 ml इसकी डोज लेनी है, स्प्रे करनी है। तो किसान भाइयों, टेक्नोलॉजी में दिन प्रतिदिन परिवर्तन हो रहे हैं, साथ ही कीटों में भी रेजिस्टेंस पावर है ना वो बढ़ती जा रही है, इसलिए खेती में भी अलग अलग टेक्नोलॉजी और अलग अलग दवाइयों का उपयोग बहुत ज़रूरी हो गया है। इसलिए अगर आप थ्रिप्स, माइट्स और स्पोडोप्टेरा पर अच्छे से नियंत्रण चाहते हैं तो BASF Pirate का इस्तेमाल ज़रूर कीजिए, जो कि BASF द्वारा लॉन्च किया गया बिल्कुल नया और बेहतरीन Kitnashak है। और यदि आपका कोई और सवाल है तो भैया कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट ज़रूर करें, उसका ज़रूर आपको जवाब मिलेगा। धन्यवाद।